नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel target CivilServices में। आज हम एमपी स्पोर्ट्स 2022 में दोस्तों मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा खेल के क्षेत्र में जितने भी पुरस्कार दिए जाते हैं, विक्रम पुरस्कार, विश्वामित्र पुरस्कार, एकलव्य पुरस्कार, लाइफ टाइम पुरस्कार और मलखम के क्षेत्र में दिया जाने वाला प्रभात जोशी पुरस्कार, तो इन सभी पर डिस्कस करेंगे। इसमें पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है, इसकी स्थापना कब की गई थी और अभी हाल ही में 2021 का जो अवार्ड है वो किसे किसे मिला है। तो लेक्चर लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। देखिए इसमें mppsc में तो डेफिनेटली दो क्वेश्चन स्पोर्ट्स से पूछे ही जाते हैं और एमपी व्यापम में भी इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं एमपी स्पोर्ट्स से। तो अभी हाल ही में आपका पटवारी का भी एग्जाम है, mpsi का भी एग्जाम होने वाला है। ये लेक्चर स्पोर्ट्स के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इसको लास्ट तक देखिएगा। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है दोस्तों? तो ये विक्रम पुरस्कार है। तो विक्रम पुरस्कार 2021 शूटिंग के क्षेत्र में किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है मनीषा कीर को। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, मनीषा कीर को दोस्तों विक्रम पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। और इनका संबंध किस खेल से है? तो शूटिंग से है। और इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो इनका संबंध है भोपाल डिस्ट्रिक्ट से। सुदीप्ति हजेला का संबंध किस खेल से है? तो घुड़सवारी से है। और इनका संबंध किस जिले से है? तो इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है। आद्या तिवारी को भी दोस्तों विक्रम पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। इनका संबंध किस खेल से है? तो सॉफ्ट टेनिस से है। और इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ये नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट से है। और श्रेयांशी परदेसी को भी विक्रम पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। इनका संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन से है। और इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है। और देखिए सबसे पहले हम विक्रम पुरस्कार के बारे में बात करें तो विक्रम पुरस्कार हमारे मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा खेल के क्षेत्र में दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। इसकी स्थापना की बात करें हम तो देखिए मध्य प्रदेश के संचालनालय खेल एवं युवा कल्याण विभाग के अनुसार विक्रम पुरस्कार की स्थापना 1972 में की गई थी, लेकिन कई किताबों में इसकी स्थापना 1990 दी गई है। तो दोनों वर्ष आप याद रखिएगा। और पुरस्कार राशि इसमें देखिए पहले 1 लाख रुपए दी जाती थी और अब इसको बढ़ाकर डबल कर दिया गया है, यानी इस वर्ष पुरस्कार में कितनी पुरस्कार राशि दी जाएगी? 2 लाख रुपए दी जाएगी। तो विक्रम पुरस्कार 19 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के खिलाड़ियों को दिया जाता है। बात करें विक्रम पुरस्कार 2021 की, वर्ष 2021 के लिए विक्रम पुरस्कार के लिए व्यक्तिगत खेलों में किसे किसे मिला है? 7 खिलाड़ियों को दिया गया है, ठीक है। व्यक्तिगत में कौन कौन से? एक तो नर्मदापुरम की सॉफ्ट टेनिस खिलाड़ी है आद्या तिवारी, इंदौर की तैराक एनी जैन, धार की कयाकिंग कैनोइंग खिलाड़ी आरती नाथ, भोपाल की शूटिंग खिलाड़ी मनीषा कीर, इंदौर की घुड़सवार सुदीप्ति हजेला। सुदीप्ति हजेला का नाम याद रखिएगा, इनको प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2020 से भी सम्मानित किया जा चुका है। इंदौर की योगा खिलाड़ी रोहित वाजपेयी और इंदौर की बैडमिंटन खिलाड़ी श्रेयांशी परदेसी। इन 7 खिलाड़ियों को दोस्तों विक्रम पुरस्कार 2021 व्यक्तिगत खेलों में दिया गया है। नाम याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आद्या तिवारी, आद्या तिवारी का संबंध सॉफ्ट टेनिस से है और इनका संबंध किस जिले से है? तो होशंगाबाद जिले से है। एनी जैन, एनी जैन तैराक है, इनका संबंध इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है।
आरती नाथ, आरती नाथ कयाकिंग एवं कैनोइंग खिलाड़ी है और इनका संबंध धार डिस्ट्रिक्ट से है। मनीषा कीर, मनीषा कीर शूटिंग प्लेयर है और इनका संबंध भोपाल डिस्ट्रिक्ट से है। और सुदीप्ति हजेला, सुदीप्ति हजेला घुड़सवार है और इनका संबंध इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है। सुदीप्ति हजेला को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2020 से भी सम्मानित किया जा चुका है। रोहित वाजपेयी ये योगा खिलाड़ी है, इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है। और एक श्रेयांशी परदेसी, श्रेयांशी परदेसी बैडमिंटन खिलाड़ी है, इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है। और दलीय खेलों में विक्रम पुरस्कार 2021 से कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है तीन खिलाड़ियों को। कौन कौन से? एक तो जबलपुर के खो खो खिलाड़ी नैन्सी जैन, ठीक है, जबलपुर की खो खो खिलाड़ी नैन्सी जैन, इंदौर की कबड्डी खिलाड़ी कंचन ज्योति दीक्षित, ठीक है, याद रखिएगा इंदौर की कबड्डी खिलाड़ी कंचन ज्योति दीक्षित और देवास की सॉफ्ट बॉल खिलाड़ी रागनी चौहान, ठीक है। तो इन तीनों खिलाड़ी को नाम याद रखिएगा, जबलपुर की खो खो खिलाड़ी नैन्सी जैन, इंदौर की कबड्डी खिलाड़ी कंचन ज्योति दीक्षित और देवास की सॉफ्ट बॉल खिलाड़ी रागिनी चौहान। और दोस्तों दिव्यांग श्रेणी की बात करें तो दिव्यांग श्रेणी में एक खिलाड़ी का चयन किया गया है विक्रम पुरस्कार 2021 के लिए। इनका नाम क्या है? पूनम शर्मा, ठीक, पूनम शर्मा ब्लाइंड है और ये जूडो खिलाड़ी है। इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के भोपाल डिस्ट्रिक्ट से है। और वर्ष 2021 के साहसिक खेलों की श्रेणी में विक्रम पुरस्कार के लिए वर्ष 2016 में सफलतापूर्वक माउंट एवरेस्ट पर आरोहण करने वाले दो उत्कृष्ट पर्वतारोही श्री भगवान सिंह कुशवाहा और श्री रत्नेश पांडे के नामों की घोषणा की गई है। विक्रम पुरस्कार 2021 से कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है? तेरह खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है, ठीक है। सात व्यक्तिगत खेलों में, तीन खिलाड़ियों को दलीय खेलों में मिला है, एक खिलाड़ी को दिव्यांग श्रेणी में मिला है, दो खिलाड़ियों को साहसिक खेलों की श्रेणी में दिया गया है। तो एकलव्य पुरस्कार की, तो देखिए मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा खेल के क्षेत्र में दिए जाने वाला एकलव्य पुरस्कार 2021 से कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है? तो ये नौ खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, नौ खिलाड़ी। तो सबसे पहले हम एकलव्य पुरस्कार के बारे में बात करें तो देखिए इसकी स्थापना कब हुई थी? ये 1994 में की गई थी और इसमें पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है? तो ये एक लाख रुपए दी जाती है और ये 19 वर्ष से कम आयु वर्ग के खिलाड़ियों को दिया जाता है। राज्य स्तरीय एकलव्य पुरस्कार में वर्ष 2021 के लिए नौ खिलाड़ियों का चयन किया गया है। इसमें भोपाल की सॉफ्ट टेनिस खिलाड़ी आकांक्षा कनौजिया है, इंदौर की कयाकिंग एवं कैनोइंग खिलाड़ी शिखा चौहान है, देवास की कुश्ती खिलाड़ी पूजा है, सुखनगर की वुशु खिलाड़ी श्रुति सरवैया है, नर्मदापुरम की शूटिंग खिलाड़ी अर्जुन ठाकुर है, इंदौर की तैराक कन्या नैयार है, विदिशा के एथलीट इकराम अली खान है, देवास के रोइंग खिलाड़ी गोपाल ठाकुर है और भोपाल की शूटिंग बॉल खिलाड़ी सिद्धि छतवानी है, ठीक है। तो इन नौ प्लेयर का नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा खेल के क्षेत्र में प्रशिक्षकों को दिया जाने वाला विश्वामित्र पुरस्कार 2021।
से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये श्री पारितोष शर्मा, श्री विनय प्रजापति और श्री मोहनलाल बम्बोरिया तीनों को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त तीनों, ठीक है, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। सबसे पहली बात तो आपको याद रखना है, विश्वामित्र जो पुरस्कार है वो हमारी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा खेल के क्षेत्र में प्रशिक्षकों को दिया जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन ऑलरेडी mppsc 2020 में पूछा जा चुका है। और इस बार विश्वामित्र पुरस्कार 2021 से कितने प्रशिक्षकों को सम्मानित किया गया है? तीन प्रशिक्षकों को सम्मानित किया गया है, श्री पारितोष शर्मा, श्री विनय प्रजापति, श्री मोहनलाल बम्बोरिया। श्री पारितोष शर्मा की बात करें तो इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट से है और इनका संबंध किस खेल से है? तो कराटे से है, ठीक है। श्री विनय प्रजापति की बात करें तो इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के भोपाल डिस्ट्रिक्ट से है और इनका संबंध किस खेल से है? तो कुश्ती से है। बात करें श्री मोहनलाल बम्बोरिया की तो श्री मोहनलाल बम्बोरिया का संबंध हमारे मध्य प्रदेश के उज्जैन डिस्ट्रिक्ट से है और ये किस खेल से संबंधित है? तो मलखम्ब से संबंधित है, ठीक है। याद रखिएगा विश्वामित्र पुरस्कार 2021 से तीन खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है। बात करें हम यहाँ पर विश्वामित्र पुरस्कार की तो इसकी स्थापना 1994 में की गई थी। इसमें पुरस्कार राशि दो लाख रुपए दी जाती है और ये खेल प्रशिक्षकों को दिया जाता है। विश्वामित्र पुरस्कार खेल प्रशिक्षकों को सम्मानित करने के लिए राज्य सरकार विश्वामित्र पुरस्कार देती है और वर्ष 2021 के लिए ग्वालियर के कराटे प्रशिक्षक श्री पारितोष शर्मा, भोपाल के कुश्ती प्रशिक्षक श्री विनय प्रजापति और उज्जैन के मलखम प्रशिक्षक श्री मोहनलाल बमोरिया को विश्वामित्र पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा मलखम्ब में उत्कृष्टता के लिए दिया जाने वाला प्रभात जोशी खेल पुरस्कार वर्ष 2021 से किस जिले के मुजाहिद बेग को सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि प्रभात जोशी खेल पुरस्कार किस खेल से संबंधित है, तो ये मलखम्ब में दिया जाता है, ठीक है। और इस बार किसे मिला है प्रभात जोशी खेल पुरस्कार वर्ष 2021? ये मुजाहिद बेग को मिला है। मुजाहिद बेग का संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? इनका संबंध है उज्जैन डिस्ट्रिक्ट से। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बात करें हम यहाँ पर प्रभात जोशी खेल पुरस्कार की, तो इसकी स्थापना 2013 में की गई थी। इसमें पुरस्कार राशि दो लाख रुपए दी जाती है और यह पुरस्कार वर्ष 2013 से प्रारंभ किया गया है और ऐसी खेल हस्ती को दिया जाता है जिसने मलखम्ब खेल के विकास एवं प्रोत्साहन के लिए विशेष योगदान दिया है। ये मलखम्ब एकेडमी भी कहाँ पर है? तो ये उज्जैन डिस्ट्रिक्ट में है। मलखम्ब दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश का राजकीय खेल भी है। इसको राजकीय खेल कब घोषित किया गया था? तो ये 2013 में किया गया था। पारंपरिक खेल मलखम्ब में उत्कृष्टता के लिए दिए जाने वाला प्रभात जोशी खेल पुरस्कार वर्ष 2021 के लिए उज्जैन के मुजाहिद बेग का चयन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार 2021 के लिए श्री बलबीर सिंह कुशवाहा का चयन किया गया है। तो श्री बलबीर सिंह कुशवाहा का संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो इनका संबंध है ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट से। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट से। लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार की बात करें तो इसकी स्थापना 2002 में की गई थी।
इसमें पुरस्कार राशि दो लाख रुपए दी जाती है और यह पुरस्कार वर्ष 2002 से प्रारंभ किया गया था। और यह पुरस्कार ऐसी खेल हस्ती को दिया जाता है जिसने प्रदेश के खेलों के विकास एवं प्रोत्साहन के लिए जीवन पर्यंत योगदान दिया है। और लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार 2021 की बात करें तो वर्ष 2021 के राज्य स्तरीय लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार की श्रेणी में ग्वालियर के श्री बलबीर सिंह कुशवाहा का चयन किया गया है। श्री कुशवाहा ने हमारे मध्य प्रदेश में table tennis, kayaking, canoeing, dragon boat आदि खेलों को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। दोस्तों तो यहाँ पर पांचों अवार्ड, सबसे पहले हमने विक्रम अवार्ड के बारे में डिस्कस किया, उसके बाद एकलव्य अवार्ड के बारे में डिस्कस किया, उसके बाद हमने विश्वामित्र पुरस्कार के बारे में डिस्कस किया, उसके बाद हमने प्रभात जोशी अवार्ड के बारे में डिस्कस किया और ये है लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार, ठीक है। तो ये पांचों अवार्ड के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। एक बार फिर से बता दूं, विक्रम अवार्ड जो है हमारी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। 19 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के खिलाड़ियों को दिया जाता है। एकलव्य पुरस्कार की बात करें तो ये 19 वर्ष से कम आयु वर्ग के खिलाड़ियों को दिया जाता है। और विश्वामित्र पुरस्कार की बात करें हम तो ये विश्वामित्र पुरस्कार कोचेस को दिया जाता है, मलखम खेलों की श्रेणी के लिए दिया जाता है प्रभात जोशी अवार्ड, ठीक है। और देखिए दोस्तों यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट एकेडमियों का नाम याद रखिएगा। तैराकी वाटर स्पोर्ट्स एकेडमी कहाँ पर है? तो ये भोपाल डिस्ट्रिक्ट में है। और शूटिंग एकेडमी भी भोपाल में है। और पुरुष हॉकी एकेडमी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये भी भोपाल डिस्ट्रिक्ट में है। और देखिए उज्जैन में मलखम्ब एकेडमी है। और ग्वालियर की बात करें, महिला हॉकी एकेडमी कहाँ पर है? तो ये ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में है। और हमारे मध्य प्रदेश की राज्य क्रिकेट एकेडमी का मुख्यालय कहाँ पर कर दिया गया है? तो ये शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में कर दिया गया है। और जबलपुर में तीरंदाजी एकेडमी है, ठीक है, याद रखिएगा तीरंदाजी एकेडमी कहाँ पर है? तो ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है। मध्य प्रदेश में खेलकूद के महत्वपूर्ण तथ्य याद रख लीजिएगा कुछ। खेल दिवस हम उनतीस अगस्त को मनाते हैं और हमारे मध्य प्रदेश का राजकीय खेल मलखम्ब है। इसे कब घोषित किया गया था राजकीय खेल? 2013 में। इंदौर को खेल की राजधानी भी कहा जाता है और मध्य प्रदेश का एकमात्र आदिवासी खेलकूद विद्यालय अलीराजपुर डिस्ट्रिक्ट में है। मध्य प्रदेश के हॉकी खिलाड़ी लतीफ़ अनवर बाद में पाकिस्तान हॉकी टीम के कप्तान बने थे और मध्य प्रदेश के इंदौर के क्रिकेट खिलाड़ी कैप्टन मुश्ताक अली ऐसे भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी है जिन्होंने विदेशी धरती पर शतक बनाने का गौरव हासिल किया है। स्टेडियम की बात कर ले तो इंदौर में प्रमुख खेल स्टेडियम कौन कौन से है? एक तो नेहरू स्टेडियम है, ये क्रिकेट स्टेडियम है। उषा राजे होलकर स्टेडियम भी इंदौर में है। यहाँ पर 2011 में वीरेंद्र सहवाग ने अपना पहला दोहरा शतक लगाया था। पहला दोहरा शतक वैसे विश्व में किसके द्वारा लगाया गया है? तो ये सचिन तेंदुलकर के द्वारा लगाया गया है और ये भी हमारे मध्य प्रदेश में ही लगाया गया था रूप सिंह स्टेडियम में। रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर है? तो ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में है। अभय खेल प्रसार स्टेडियम इंदौर स्टेडियम है, ये सबसे बड़ा स्टेडियम है, ये भी इंदौर में है। और नेहरू तरण पुष्कर स्टेडियम भी कहाँ पर है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट में है। ये लक्ष्मण सिंह चौहान तरण पुष्कर स्टेडियम कहाँ पर है? तो ये भी इंदौर डिस्ट्रिक्ट में है। भोपाल के प्रमुख स्टेडियम कौन कौन से है? Prakash Taran Pushkar stadium, Aishbagh stadium, Sai Chhetri stadium, Tatya Tope stadium और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम भोपाल में है। और रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर है? तो ये ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में है। और यहाँ पर सचिन तेंदुलकर ने 2010 में दोहरा शतक मारा था। किसके खिलाफ? साउथ अफ्रीका के खिलाफ। मध्य प्रदेश शूटिंग एकेडमी की कोच सुश्री सुमा सिद्धार्थ सिरूर को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो इसका आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, द्रोणाचार्य पुरस्कार। देखिए दोस्तों, द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वो हमारे देश में खेल के क्षेत्र में कोचेस को दिया जाता है और कोचेस को दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार कौन सा है? तो वो द्रोणाचार्य पुरस्कार है। और यहाँ पर अगर हमारे मध्य प्रदेश की बात आए तो मध्य प्रदेश में कोचेस को सर्वश्रेष्ठ कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? विश्वामित्र पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। अब बात करें हम यहाँ पर द्रोणाचार्य पुरस्कार की, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? ये 1965 में की गई थी, ठीक है। द्रोणाचार्य पुरस्कार की स्थापना 1965 में की गई थी और इसमें पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है? तो देखिए द्रोणाचार्य पुरस्कार दो श्रेणियों में दिया जाता है, एक तो लाइफ टाइम श्रेणी में और एक नियमित श्रेणी में। तो लाइफ टाइम श्रेणी में पुरस्कार राशि कितनी है? पंद्रह लाख रुपए है। और जो नियमित श्रेणी है उसमें पुरस्कार राशि कितनी है? दस लाख रुपए है। ये सुमा सिद्धार्थ सिरूर को किस श्रेणी में दिया गया है? तो ये नियमित श्रेणी में दिया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा द्रोणाचार्य पुरस्कार की स्थापना 1965 में की गई थी। इसमें पुरस्कार राशि जो है वो लाइफ टाइम श्रेणी में पंद्रह लाख रुपए है, नियमित श्रेणी में दस लाख रुपए है। हमारे देश में खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार कौन सा है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा। इसकी स्थापना कब की गई थी? देखिए पहले इसका नाम क्या था? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था। इसकी स्थापना 1991-92 में की गई थी और इसमें पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है? तो 25 लाख रुपए दी जाती है, ठीक है। पुरस्कार राशि इसकी 25 लाख रुपए दोस्तों। पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जो कि अब नाम क्या कर दिया गया है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। तो पहला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसे मिला था? तो ये विश्वनाथ आनंद को मिला था, ठीक है। और विश्वनाथ आनंद किस खेल से संबंधित है? शतरंज से है। बात करें अर्जुन पुरस्कार की, तो अर्जुन पुरस्कार भी खेल के क्षेत्र में दिया जाता है और अर्जुन पुरस्कार की स्थापना 1961 में की गई थी और इसमें पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है? तो 15 लाख रुपए दी जाती है। देखिए इसकी पुरस्कार राशि और स्थापना याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। विश्वामित्र पुरस्कार की बात करें तो ये हमारे मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा कोचेस को दिया जाता है। इसकी स्थापना 1994 में की गई थी। पुरस्कार राशि कितनी है? तो दो लाख रुपए है। हमारे मध्य प्रदेश में भी खेल पुरस्कार दिए गए हैं। तो अभी हाल ही में विश्वामित्र पुरस्कार तीन प्रशिक्षकों को मिला है। उनका नाम क्या है? कराटे के प्रशिक्षक पारितोष शर्मा को भी विश्वामित्र पुरस्कार मिला है। और पारितोष शर्मा का संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? ग्वालियर से है, ठीक है। पारितोष शर्मा का संबंध किस खेल से है? तो कराटे से है। इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ग्वालियर से है। और इनको अभी हाल ही में विश्वामित्र पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। दूसरे कोच कौन है? भोपाल के कुश्ती कोच विनय प्रजापति, ठीक है। भोपाल के कुश्ती कोच विनय प्रजापति को भी विश्वामित्र पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। और मलखंब के कोच मोहनलाल बम्बोरिया को भी विश्वामित्र पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। तो विश्वामित्र पुरस्कार तीन कोचेस को दिया गया है। कौन कौन? एक तो पारितोष शर्मा, विनय प्रजापति। बात करें यहाँ पर मध्य प्रदेश शूटिंग एकेडमी की, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? ये 2010 में की गई थी, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहां पर है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में है। mppsc 2021 इसके प्री में क्वेश्चन भी पूछा गया था, चिंकी यादव का संबंध किस खेल से है? तो शूटिंग से है। चिंकी यादव शूटिंग से है, मनीषा कीर शूटिंग से है। मनीषा कीर को अभी हाल ही में आ, हमारे मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार विक्रम पुरस्कार 2021 से भी सम्मानित किया गया है। तो मनीषा कीर का नाम भी याद रखिएगा। और शूटिंग के क्षेत्र में रुबीना फ्रांसिस का नाम भी याद रखिएगा। रुबीना फ्रांसिस जबलपुर डिस्ट्रिक्ट से है और ये पैरा शूटिंग प्लेयर है। और शूटिंग के क्षेत्र में ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर का नाम भी याद रखिएगा, खरगोन डिस्ट्रिक्ट से है तो ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर। राही सरनोबत का नाम भी याद रखिएगा, राही सरनोबत शूटिंग प्लेयर है हमारे मध्य प्रदेश की। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये श्री शरद कमल अंचत को सम्मानित किया गया है। इनका संबंध किस खेल से है? टेबल टेनिस से है। बस मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 किसे मिला है? श्री शरद कमल अंचत को, और इनका संबंध टेबल टेनिस से है। तो इसको कैसे भी याद रखिएगा, कमल का फूल जो है वो टेबल पे रखा है, ऐसे याद कर लीजिएगा। और 2022 के अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित कितने खिलाड़ी है दोस्तों? 25 खिलाड़ी है। इसमें सुश्री सीमा पुनिया एथलेटिक है और श्री लक्ष्य सेन बैडमिंटन खिलाड़ी है, श्री प्रणय एच एस बैडमिंटन है, श्री अमित बॉक्सिंग खिलाड़ी है, श्री निकहत जरीन बॉक्सिंग खिलाड़ी है। उसके बाद आर प्रज्ञानंद का नाम भी याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये शतरंज खिलाड़ी है। तो ये पूरे 25 खिलाड़ी को अभी हाल ही में अर्जुन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। और द्रोणाचार्य के पुरस्कार की बात करें तो देखिए यहाँ पर नियमित श्रेणी में किसे किसे मिला है? एक तो श्री जीवनजोत सिंह तेजा को मिला है, तीरंदाजी से है। मोहम्मद अली कमर को मिला है, बॉक्सिंग से है। सुश्री सुमा सिद्धार्थ सिरूर को मिला है, यह पैरा शूटिंग है, ये हमारे मध्य प्रदेश की शूटिंग कोचेस है। श्री सुजीत मान को मिला है, ये कुश्ती के कोच है। हाल ही में किस जिले की सौम्या तिवारी भारतीय अंडर 19 क्रिकेट टीम में चुनी गई है? तो इनका संबंध है भोपाल डिस्ट्रिक्ट से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, भोपाल डिस्ट्रिक्ट। देखिए इसके पहले सौम्या तिवारी का जो चयन है वो अंडर 19 चैलेंजर ट्रॉफी के लिए भी हुआ था। और देखिए हमारे मध्य प्रदेश के क्रिकेट एकेडमी कहाँ पर है? तो ये शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में है। इसकी स्थापना कब की गई थी? ये 2016 में की गई थी, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश की क्रिकेट एकेडमी कहाँ पर है? तो ये शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में है। इसकी स्थापना शिवपुरी में कब की गई थी? 2016 में की गई थी। क्रिकेट क्लब का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये इंदौर में है। और पारसी क्रिकेट क्लब की स्थापना कब की गई थी? ये 1890 में की गई थी, 1890 में की गई थी। आपने संध्या अग्रवाल का नाम सुना ही होगा, ये भी क्रिकेटर है। इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है और यह भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कैप्टन भी रह चुकी है। आपने पूजा वस्त्रकार का नाम भी सुना ही होगा। अभी हाल ही में जो महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था वहां पर पूजा वस्त्रकार ने भारतीय महिला क्रिकेट टीम का प्रतिनिधित्व किया था और सबसे लंबा छक्का उस वर्ल्ड कप में किसके द्वारा लगाया गया था? तो ये पूजा वस्त्रकार के द्वारा ही लगाया गया था, ठीक है। पूजा वस्त्रकार का संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो शहडोल डिस्ट्रिक्ट से है। और देखिए हमारे मध्य प्रदेश में क्रिकेटर की बात करें तो आवेश खान का भी नाम याद रखिएगा। आवेश खान कहाँ से है? इंदौर से है। और वेंकटेश अय्यर भी इंदौर से है और ये भी क्रिकेटर है। और अयान खान का नाम भी याद रखिएगा। अयान खान दोस्तों आईसीसी वर्ल्ड कप में ओमान क्रिकेट टीम का प्रतिनिधित्व करने वाले मध्य प्रदेश के प्रथम क्रिकेटर है। देखिए दोस्तों अभी हाल ही में आपको पता होगा कि रणजी ट्रॉफी किसके द्वारा जीती गई है? ये भी हमारे मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के द्वारा जीती गई है, ठीक है। किसको हराकर? तो ये मुंबई को हराकर। इसमें दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के कैप्टन कौन थे? तो आदित्य श्रीवास्तव थे, ये नाम याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के कैप्टन कौन थे? आदित्य श्रीवास्तव थे। और मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के कोच कौन थे? तो ये चंद्रकांत पंडित थे। दोनों का नाम याद रखिएगा, आदित्य श्रीवास्तव मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के कैप्टन थे और चंद्रकांत पंडित मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के कोच थे।
भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? ये मुंबई में है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? 1928 में की गई थी। और इसके अभी अध्यक्ष कौन है? सौरव गांगुली है। मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन का मुख्यालय कहाँ पर? इंदौर में है। प्रेसिडेंट कौन है दोस्तों? अभिलाष खांडेकर है। और मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? ये 1956 में की गई थी। बात करें दोस्तों उषा राजे होलकर स्टेडियम, ये कहाँ पर है? तो ये भी इंदौर में है और ये क्रिकेट स्टेडियम है दोस्तों। देखिए इंदौर में कौन कौन से स्टेडियम है दोस्तों? तो नेहरू स्टेडियम भी है, क्रिकेट स्टेडियम है नेहरू स्टेडियम, उषा राजे होलकर स्टेडियम भी है, अभय खेल प्रसाल स्टेडियम भी कहाँ पर है? तो ये इंदौर में है, ठीक है। ये एक इंडोर स्टेडियम है दोस्तों, अभय खेल प्रसाल, और ये सबसे बड़ा स्टेडियम है। बात करें दोस्तों स्वर्गीय लक्ष्मण सिंह चौहान तरण पुष्कर स्टेडियम भी कहाँ पर है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट में है। और नेहरू तरण पुष्कर स्टेडियम भी कहाँ पर है दोस्तों? तो ये इंदौर में है, ठीक है। और मध्य प्रदेश होलकर क्रिकेट एसोसिएशन कहाँ पर है दोस्तों? तो ये इंदौर में है। चिंकी यादव का संबंध किस खेल से है दोस्तों? तो चिंकी यादव का संबंध है शूटिंग से, ठीक है। और दोस्तों चिंकी यादव का संबंध किस जिले से है? तो भोपाल डिस्ट्रिक्ट से है। और ये क्वेश्चन दोस्तों अभी हाल ही में mppsc 2021 में पूछा भी गया था। एक सागर का संबंध किस खेल से है दोस्तों? तो ये हॉकी से है। और ये भी क्वेश्चन दोस्तों अभी mppsc 2021 का जो प्री का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था, ठीक है, कि विवेक सागर का संबंध किस खेल से है। विवेक सागर ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। और भारत ने हॉकी में दोस्तों टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक जीता है? तो ये कांस्य पदक जीता है, ठीक है, ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अग्रवाल की बात करें दोस्तों तो ये mppsc 2016 में क्वेश्चन पूछा गया था, संध्या अग्रवाल का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है दोस्तों क्रिकेट से। इनका संबंध दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो इनका संबंध भी हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है। और दोस्तों ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम में कैप्टन भी रह चुकी है। बात करें दोस्तों यहाँ पर प्राची यादव की, तो देखिए दोस्तों प्राची यादव का संबंध किस खेल से है? पैरा कैनो खिलाड़ी है दोस्तों ये, ठीक है। तो इनका संबंध कैनो से है। और इनका संबंध किस जिले से दोस्तों? तो ग्वालियर से है, ठीक है। और देखिए दोस्तों इनको अभी हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा विक्रम अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है। बात करें दोस्तों मुस्कान किरार की, तो मुस्कान किरार का संबंध किस खेल से है? तीरंदाजी से है, ठीक है। और मुस्कान किरार का संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है दोस्तों? जबलपुर से है। ये क्वेश्चन दोस्तों mppsc 2019 में पूछा गया था। और mppsc 2020 में पूछा गया था कि जो तीरंदाजी एकेडमी है वो हमारे मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में है दोस्तों? तो वो भी जबलपुर में है। बात करें ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर की, तो ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर दोस्तों ये एक शूटिंग प्लेयर है। बात करें मध्य प्रदेश तीरंदाजी एकेडमी की, तो ये हमारे मध्य प्रदेश के जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है। Aditya Srivastava most important question है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। आदित्य श्रीवास्तव का संबंध किस खेल से है? तो ये क्रिकेट से है। और देखिए दोस्तों अभी हाल ही में पहली बार हमारे मध्य प्रदेश ने रणजी ट्रॉफी जीती है।
किस टीम को हराकर? मुंबई को हराकर। तो उसमें हमारे मध्य प्रदेश क्रिकेट की टीम के जो कप्तान थे वो कौन थे? आदित्य श्रीवास्तव थे। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा कोई भी एग्जाम में मध्य प्रदेश के। आदित्य श्रीवास्तव का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है। ठीक है, ये कैप्टन थे रणजी ट्रॉफी में। और चंद्रकांत पंडित, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। रणजी ट्रॉफी में मध्य प्रदेश टीम ने जो खिताब जीता है उसके कोच कौन थे? तो ये चंद्रकांत पंडित थे। प्रभात जोशी अवार्ड, प्रभात जोशी अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है दोस्तों? मलखंब में दिया जाता है। और ये क्वेश्चन भी mppsc 2020 में पूछा गया था। ठीक है, प्रभात जोशी अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? मलखंब में दिया जाता है। और मलखंब दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश का राजकीय खेल भी है। कब अपनाया गया था? 2013 में अपनाया गया था। ठीक है, मध्य प्रदेश की नई खेल नीति कब आई थी दोस्तों? ये 2005 में आई थी। तो ये भी याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश की नई खेल नीति कब आई थी? 2005 में आई थी। मध्य प्रदेश की खेल राजधानी कौन सी है? इंदौर है। समीर दात का संबंध किस खेल से है दोस्तों? तो इनका संबंध है हॉकी से। और ये mppsc 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, कि निम्न में से किसका संबंध हॉकी से है? तो समीर दात का संबंध जो है वो हॉकी से है। विश्वामित्र पुरस्कार किसे दिया जाता है दोस्तों? देखिए हमारे मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है, कोचेस को दिया जाता है, सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षकों को दिया जाता है। ये क्वेश्चन भी दोस्तों mppsc 2020 में पूछा गया था। मध्य प्रदेश खेल परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं दोस्तों? तो ये हमारे मध्य प्रदेश के खेल मंत्री होते हैं। और अभी हमारे मध्य प्रदेश की खेल मंत्री कौन है दोस्तों? यशोधरा राजे सिंधिया है। ठीक है, और मध्य प्रदेश में खेलकूद एवं युवक कल्याण विभाग की स्थापना कब की गई थी? ये 1 अक्टूबर 1975 को की गई थी।
दोस्तों ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुस्कान शेख खान भी अभी काफ़ी न्यूज़ में रही है, तो आपको बताना है कि न्यूजीलैंड में आयोजित कॉमनवेल्थ पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में शिवपुरी की मुस्कान शेख खान ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर पूरा डिटेल में दीजिएगा कि ये है हमारा Telegram channel target CivilServices. तो इस पर डेली क्विजेस होते हैं। कितने क्वेश्चंस होते हैं? 20 क्वेश्चंस होते हैं हमारे मध्य प्रदेश जीके से। ठीक है, तो आप सभी इसको ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और दोस्तों लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.